तो ये लेसन है भोली, इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ अल लेडी, और अब इसके सेकंड पार्ट में अपन इसको इसका टैक्स जो है, इसको पढ़ रहे हैं अपन, अब चुकी उसका नाम तो था सुलेखा, बोली की बात हो रही है, जिसकी कानी मैं ने आपको सुनाई थी, लेकिन चुकी बच्पन से ही उसको सभी लोग बोली कहते थे, बोली का मतलब होता है, बहुत साधारण सी, सिंपल सी, ऐसी बुद्धू सी दिखने वाला, बुद्धू सा दिखने वाला वेक्ती, तो सब उसको शुरू से ही बोली कहते थे, बच्पन से ही बोली कहते थे She was the fourth daughter of नंबरदार रामलाल, चौथी बेटी थी वो, जो नंबरदार था गाउं का रामलाल, उसकी चौथी बेटी थी When she was ten months old, she had fallen off the cot on her head and perhaps it had damaged some part of her brain और जब वो 10 महीं नहीं की थी, जब उसकी उम्री केवल 10 महीं नहीं की थी, तब ही वो एक बार 4 पाई से नीचे गिर गई थी, खाट से और शायद उसके दिमाग का कुछ हिस्सा चतिक रस्त हो गया था That was why she remained a backward child and came to be known as bully That's important और शायद यही कारण था कि वो एक मंद बुद्धी बच्ची रह गई, पिछडी होई बच्ची रह गई और उसको फिर भोली या बुद्धु के नाम से जाना जाने लगा At birth, the child was very fair and pretty जनम के समय तो वो बच्ची बहुत सुन्दर थी उसका रंग भी अच्छा था But when she was two years old, she had an attack of smallpox लेकिन जब वो बच्ची दो साल की थी तो उसको चेचक हो गया Only the eyes were saved, but the entire body was permanently disfigured by deep black poke marks बसके बबल उसकी आखे रह गई और बाकी उसके पूरे चरीर के उपर चेचक के दाग हो गए उसके उपर, निशान रह गए बहुत सिंपल सी language लिखी हुई है इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट पढ़ा रहा हूँ आपको Little Sulekha could not speak till she was five and when at last she learned to speak, she stammered और वो छोटी सी जो Sulekha थी वो पांच साल की उम्र तक बोलने ही पाई बैसे नॉर्मली बच्चा दो ढ़ाई, तीन साल की उमर में बोलने लग जाता है लेकिन वो पांच साल की उम्र होने तक भी वो बोलने ही पाई थी बिकाउच उसके दिमाग में कुछ प्राबलम हो गई थी जब वो गिर गई थी चार पाई से और जब वो आखिर में बोलना सीखी यानि कि जब वो बोलने लगी तो she stammered तो वो हकलाने लग गई दूसरे बच्चे अक्सर उसका मजाग उड़ाते थे और उसकी नकल उतारते थे mimicked her नकल उतारना as a result she talked very little और इसका परिणाम किया हुआ वो बोलती बहुत कम थी उसको डर लगता था कि अभी मैं कुछ बोलूँगी तो बच्चे मेरा मजाग उड़ाएंगे मेरी नकल उतारेंगे तो वो बोलती नहीं थी ना के बराबर बोलती थी रामलाल had seven children अब रामलाल जो नमबरदार था उसके साथ बच्चे थे head आ रहा है आपर main work के रूप में simple past tense है has have had three sons and four daughters and the youngest of them was bully और रामलाल जो था उसके साथ बच्चे थे total जिन में से तीन बेटे थे और चार लड़कियां थी चार बेटियां थी and the youngest of them was bully और इन सब साथों बच्चों में सबसे छोटा जो बच्चा था सबसे छोटी जो बच्ची थी वो थी साथों बच्चों में सबसे चोटी थी बोली इट वाज़ प्रास्पेरियस फार्मर्स हाउसोल्ड and there was plenty to eat and drink और यह जो घर था रामलाल का ये एक समरद किसान का घर था याईनि कि रामलाल बहुत समरद किसान था और इसके घर में कोई खाने पीने की कमी नहीं थी खूब खाने पीने के लिए था और बोली के अलावा जो सारे जो बच्चे थे वो स्वस्त थे मजबूत थे ताकतवर थे और जो बेटे जो थे और जो बेटे थे उसके रामलाल के उनको शेर बेज़ दिया गया था पढ़ने के लिए इसकुल में और बाद में जब वो बड़े हुए इसकुल की पढ़ा ही पूरी होगी तो फिर उनको कॉलेज में बेज़ दिया गया और बेटियों की अगर हम बात करें तो जो सबसे बड़ी बेटी थी राधा उसकी शादी हो चुकी थी तो सबसे बड़ी वाली जो बेटी थी राधा उसकी शादी हो गई थी और जो दूसरी वाली जो बेटी थी राधा के बाद इसका नाम था मंगला उसकी शादित्य हो गई थी and Ramlal would think of the third Champa और Ramlal अपनी तीसरी बेटी Champa की शादी के बारे में सोचने लग गया था They were good looking, healthy girls and it was not difficult to find bridegrooms for them और ये जो लड़कियां थी अच्छी थी good looking, अच्छी दिखती थी healthy girls, स्वस्त थी है and it was not difficult to find bridegrooms for them इसलिए उनके लिए वर या दूला ढूनने में कोई तकलिफ नहीं हुई bridegrooms का मतलब होता है दूला और bride का मतलब होता है दूला और रामलाल वाज वरीड अबाउट भोली she had neither good looks nor intelligence लेकिन रामलाल को अपनी च्छोटी बेटी सबसे च्छोटी जो बेटी थी बोली उसकी चिंता रहती थी क्यों? क्योंकि ना तो वो दिखने में अच्छी थी दिखने में अच्छी क्यों नहीं थी? क्योंकि चेचक्य दाग थे और नहीं उसके अंदर बुद्धी थी, बुद्धी से भी कमजोर थी वो बोली वाज सेवन इयर्स ओल वेन मंगला वाज मैरिड और बोली साथ साल की थी जब मंगला की शादी हो गई यानि कि रादा की हो गई, उससे छोटी मंगला की हो गई, चमपा रह गई और सबसे छोटी बोली तो सेम यर अप्राइमरी स्कूल फोर गल्स वाज ओपन इन दियर विलेज और उसी साल गाव के अंदर लड़कियों के लिए एक प्राफ्निक विद्या ले खोला गया, वाज ओपन्ड, सिंपल पास्टेंस का पैसे वह इसा ध्यान दे दिया करो दोड़ा सा ग्रामर पे है तो तैसिल्दार साहिब केम तो परफॉर्मिट्स ओपनिक सेरेमनी और तैसिल्दार साहब जो थे वहां के वह इसके उद्गाटन समारो में आये थे यह सैट तो रामलाल और जब वहां पर आये तो उन्होंने रामलाल से कहा as a revenue official you are the representative of the government in the village तो रामलाल से तैसिल्दार साहब ने कहा कि देखो तुम एक राजस्व अधिकारी हो राजस्व अधिकारी वह होता है जो revenue officer का मतलब जो tax हो अगरा collect करने का काम करता है उन्हें कहा कि तुम सरकार के प्रतिनीदी हो गाउं के अंदर और तुम तो सरकार के आदमी हो जम्यदार रिखती हो and so you must set an example for the villagers must यहां पर आ रहा है एक model के रूप में तुमारे लिए तो यह जरूरी है कि तुम अपना उधारन गामवालों के सामने प्रेस्तूत करो you must send your daughters to school तुम्हें अपनी बेटियों को school भेजना चाहिए must आ रहा है यहां पर एक model है यह जो कि necessity को show करता है बताया था मैंने आपको 9th class के अंदर बढ़ाया था न मॉडल्स आपको मैंने तुम्हें जो मॉडल होता है वो necessity को show करता है यानि कि तैसिलदार साब यह कहना चाह रहे है रामलाल से कि भाई देखो तुम तो गाम के प्रतिन ही दी हो तुम ही अगर अपनी बेटियों को पढ़ने नहीं बेजो के तो कौन बेजेगा तुम तो कम से कम अपनी बेटियों को पढ़ने बेजो तुम्हें देखकर के और लोग भी पढ़ने के लिए बेजेंगे अपने बेटियों को that night when रामलाल consulted his wife she cried are you crazy if girls go to school who will marry them और उस रात को जब रामलाल ने अपनी पतनी से इस बारे में विचार विमर्ष किया consulted विचार विमर्ष किया लिख लिया अगरो pencil से आप meaning और उस रात को जब रामलाल ने अपनी पतनी से विचार विमर्ष किया तो उसकी पतनी जोर से चलाई उसने का पागल हो गया are you crazy if girls go to school who will marry them अगर लड़कियों की हम लड़कियों को अगर हम इसकूल भेजेंगे तो उससे शादी कौन करेगा मैंने आपको बताया था नहीं कि वो जमना ऐसा था जब इस प्रकार की सोच थी बट रामलाल had not the courage to disobey the तैसिलदार लेकिन रामलाल के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी करेश का मतलब साहस हिम्मत लेकिन रामलाल के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो तैसिलदार का कहना ना माने तैसिलदार के अवाग्या कर दे अट लास्ट इस वाइफ सैड और रंत में उसकी पत्नी ने कहा I will tell you what to do उसकी पत्नी ने कहा देखो मैं तुम्हें बताती हूँ तुम्हें क्या करना है send Bolly to school तुम ऐसा करो बोली को इसकूल बेज़ दो अब दो ही तो बेटी रह गई थी उसकी रादा की सादी हो गई, मंगला की सादी हो गई चंपा रह गई और बोली रह गई तो चंपा की सादी उन्होंने तै कर दी तो उसकी पत्नी ने कहा रामलाल की पत्ती ने तुम भोली को इसकूल भेज़ दो as it is there is a little chance of her getting married with an ugly face and lack of sense अब चुकि भोली की तो ऐसे भी शादी होने की संभावना ना के बराबर है as a little chance बहुत कम संभावना है of her getting married with an ugly face and lack of sense देखो इसका चैरा कैसा है गंदा सा भदा सा समझदार यह उसके अंदर है नहीं तो इसकी सादी तो मुश्किल होगी तो तुम ऐसा करो इसको भेज़ दो let the teachers at school worry about her अब हमने तो इसकी बहुत चिंता कर ली और अब जो teachers है ने इसकोल के अंदर उनको ही इसकी चिंता करने दो वो ही समाले अब इसको the next day Ramlal caught Bholi by the hand and said come with me और अगले दिन Ramlal ने Bholi का हथ पकड़ा और उसको का कि चलो मेरे साथ come with me I will take you to school मैं तुम्हें इसकूल लेके चलूँगा आज Bholi was frightened Bholi डर गई वो तो कभी घर से बारी नहीं निकली तो डरगी पता नहीं क्या होगा कहां ले जा रहे है मेरे को she did not know what a school was like उसको तो पता ही नहीं था she did not know simple past tense का negative है उसको तो पता ही नहीं था कि school क्या होता है कैसा होता है she remembered how a few days ago their old cow Lakshmi had been turned out to the house and sold उसको याद था she remembered how a few days ago कि कुछ दिनों पहले किस प्रकार से their old cow Lakshmi had been turned out had been turned out past perfect tense का पैसे वो इसे of the house उसको याद था कि किस प्रकार से कुछ दिनों पहले उनकी जो गाये थी Lakshmi उसको घर से इसी प्रकार से ले जाये गया था and sold और बेच दिया गया था यानि कि उसको लग रहा है कि जिस प्रकार से उस दिन उस गाये को लेके गयते हो उसको बेच दिया था कहीं ऐसा नहीं हो कि मेरे को भी ले जाएं और आज मेरे को भी बेच दें बाहर ले जा करके ना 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 नो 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 वो बोली, मना किया उसने she shouted in terror and pulled her hand away from her father's grip और वो डर से चलाई shouted in terror, डर से वो चलाई and pulled her hand away और अपना हाथ उसने छुडा लिया पापा से from her father's grip यानि कि अपने father की पकड से grip का मतलब पकड अपने पिता की पकड से उसने अपना हाथ छुडा लिया what is the matter with you, you fool shouted Ramlal, Ramlal चलाई जोर से, क्या है यह, बागल कहीं की क्या प्राबल में तुमारे साथ I am only taking you to school मैं तो तुमें के वहले school ही तो लेके जा रहा हूँ then he told his wife उसके बाद उसने अपनी पत्नी से कहा Ramlal ने let her wear some decent clothes today or else what will the teachers and the other school girls think of us when they see her तो Ramlal ने अपनी पत्नी से कहा ऐसा करो इसको तुड़े से अच्छे कपड़े पैना हो ऐसे गंदे कपड़ों में इसको मैं लेकर के जाऊँगा तो हमारे एक अच्छे कहसा परिवार है सारे teachers और इसकोल की सारी लड़किया क्या सोचेंगी जब इसको देखेंगी तो होता है ना ऐसा जब अपन कहीं बाहर जाते हैं तो अच्छे कपड़े जूते थोड़ा सा होता है तो ना क्या सोचेंगे लोग सबसे बड़ा है रोग और क्या कहेंगे लोग इस बात के हमें हमेशा चिंता रहती है लोग क्या कहेंगे और बोली के लिए तो कभी नहे कपड़े बने जी नहीं थे कभी भी नहीं बनाये गए थे पास्ट परफेक्ट थेंस का पैसी वह इस है कभी उसके लिए नहीं कपड़े बने ही नहीं थे उसकी बेहनों की जो पराने कपड़े होते थे वो ही उसको दे दिये जाते थे पहनने के लिए मतलब उसको केर नहीं किया जाता था किसी को इस बात की चिंता नहीं रहती थी कि उसके कपड़ों को धो दें उसके कपड़ों में कोई खराबी आ गई है, कोई फट गए है, कट गए है तो उनकी मरम्मत कर दे है but today she was lucky to receive a clean dress which had shrunk after many washings and no longer fitted and no longer fitted chumpa, लेकिन आज आज तो इसकी किस्मत अच्छी थी but now, but today she was lucky to receive a clean dress आज तो इसकी किस्मत बहुत अच्छी थी कि आज इसको एक साफ सुत्री dress मिली है which had shrunk, shrunk का मतलब सिकुड जाना, कपड़े चोटे हो जाते हैं न दोते, दोते, दोलते, दोलते, कपड़े सिकुड जाते है और ये जो कपड़े थे, आज जो dress इसको मिली है कई धुलाईयों के बाद छोटी हो गई थी, शुकुड गई थी and no longer fitted चमपा और अब चमपा को भी ये कपड़े नहीं आते थे, यानि कि चमपा के चोटे हो गए थे ये कपड़े आज इसको दे दिये गए अबी भी पुराने ही कपड़े गए है, पुराने ही कपड़े दिये है और आज तो पता है उसको निलाया गया अज तो उसको निलाया भी गया पहले कभी उसको निलाया नहीं जाता था और उसकी जो बाल थे, बिलकुल सूखे हुए से, उलजे हुए से उनमें अच्छी से तेल लगाए गया आज तो उसको अच्छा मतलब नहला दुला करके अच्छी से तियार किया जा रहा है पहले नहीं किया जाता था Only then did she begin to believe that she was being taken to a place better than her home और जब उसको नहलाय दुलाय गया अच्छे कबड़े पैनाय गये जब उसके बालों में तेल वे लगाए गया तब जाकर कि उसको ये भरोसा हुआ ये विश्वास हुआ कि आज उसको घर से भी शायद किसी अच्छी जगह पर ले जाया जा रहा है When they reached the school the children were already in their classrooms और जब वो इसकोल पहुँचे तो बच्चे already पहले से ही classroom के अंदर थे रामलाल handed over his daughter to the headmistress और वहाँ जाकर कि रामलाल ने अपनी बेटी को वहाँ की जो प्रदाना ध्यापिका थी उनको समला दिया Left alone, the poor girl looked about her with fair laden eyes अब तो वो अकेली रह गई लेफट alone चले गए पिता जी तो बच्चों को बड़ा डर लगता है देखे होंगे आपने आप लोग भी कभी चोटे रहे होंगे इसकुल में आप देखते भी होंगे जब चोटे बच्चे आते हैं तो अपने माबाब को छोड़ते नहीं है लेकिन रहना तो पढ़ता ही है अकेली रह गई the poor girl looked about her with fair laden eyes दरी हुई आखों से उसने अपने चारों और देखा poor, fair laden eyes का मतलब डरी हुई बहबीत आखों से उसने अपने चारों और देखा सब नए-ने लोग, अजनबी लोग there were several rooms and in each room girls like her squatted on mats reading from books or writing on slates कई कमरे थे वहाँ पूर इस स्कूल के अंदर और हर कमरे के अंदर लड़किया बैठी हुई थी उसके जैसी स्क्वैटेड आलति पालति मार के बैठी हुई थी कुछ उकडू बैठी हुई थी अलब बच्चिया बैठी हुई थी चटाईयों के उपर चटाईयां बिच्छी हुई थी, वहाँ बैठी हुई थी, आज कल तो नीचे कोई बैठता नहीं है, आप लोग तो टेबलों पे और स्टूल्स पे चेयर्स पे बैठते हैं, एक जमाना होता था जो बच्चे नीचे ही बैठते थे, साहई सरकारी स्कूलों में आज भी चोटे बच्चे तो नीचे ही बैठते हैं, रीडिंग रूम बुक्स और वो बैठी बैठी वहाँ पर बच्चियां, क्लास रूम्स के अंदर और अपनी किताबें पढ़ रही थी, या स्लेट के ओपर कुछ लिख रही थी, स्लेट देखी हैं आप लोगों ने, स्लेट जान पर एक कौने में बैठ जाने के लिए कहा, बोली नहीं जानती थी, क्या स्कूल क्या होता है, कासा होता है, and what happened there और उसको ये भी पता नहीं था कि वहाँ पर होता क्या है इसकुल में क्या होता है but she was glad to find so many girls almost of her own age present there लेकिन वो ये देखकर के बड़ी खुश हुई कि उसी की उम्री की कुछ और भी लड़कियां वहाँ पर कही सारी लड़कियां वहाँ पर बैठी हुई थी तो उसको लगा कि यहाँ चलो और भी लड़कियां यहाँ पर बैठी हुई है मा के लिए नहीं हूँ she hoped that one of these girls might become our friend और उसको आशा थी कि यह जो लड़कियां इतनी सारी बैठी हुई है इन में से कोई ना कोई लड़की तो मेरी सहीली बनी जाएगी होता है ऐसा जब भी हम किसी नहीं स्कूल में किसी नहीं जेगा पर जाते हैं तो सब अजने भी होते हैं पर फिर भी अपना अपनी किसी नहीं किसी से दोस्ती हो जाती है और वो तो पहली बार स्कूल गई थी दा लेड़ी टीचर वहाँ पर महिला अध्यापिका थी उस क्लास्रूम के अंदर वहाँ पर एक महिला अध्यापिका थी क्लास्रूम के अंदर जो बच्चियों को कुछ कह रही थी कि बट भोली कुड अंदर स्टेंड नथिंग कुड आ गया यहां पर एक मॉड़ा ध्यान से देखिया आप पर भोली कुछ भी नहीं समझ पाई इनेबिलिटी को शो करता है जब कुड के साथ नोट आ जाता है पास्ट में कुड नोट अंदर स्टेंड नहीं समझ सकी या कुड अंदर स्टेंड नथिंग दूधर नोट नहीं लगा या इदर नथिंग लगा दिया अपन ने तो भी निगेटिव हो जाता है अपने भी देखा होगा अपने स्कूल में भी चोटे चोटे बच्चों के जो क्लास रूम होते हैं वहाँ पर दिवारों के पर कुछ चित्र बने हुए होते हैं कुछ तश्वीरे बनी हुए होती है दा कलर्स फैसिनेटेड हर और वहाँ पर जो रंग भी रंगे चित्र थे उन रंगों ने उसको अपनी और आकरशित किया उसका मन थोड़ा लगने लगा वही पर एक गोड़े का चित्र बना हुआ था और वो गोड़ा भी ऐसे ब्राउन कलर का था इसको याद आया है कि वो तैसिल्दार साब उस दिन स्कूल का उद्गाटन करने आया थे तो इसी प्रकार के एक ब्राउन कलर के गोड़े के ओपर बैठ करके वो आये थे कुछ चीजे जानी पेचानी से लगी हूँ उसको मतलब अब वही पर ये एक बकरी का चित्र बना हुआ था उसने देखा बकरी का चित्र जो था वो काला था उसको याद आया है कि उसके पड़ास में भी एक काले रंग की बकरी थी और दीरे दीरे उन चीजों से अपने आपको जोड रही है उसको लग रहा है कि हाँ यहाँ पर मैं आई हूँ तो कोई ऐसी बात नहीं है और वहाँ पर उसने उस दिवार के उपर तोते के चित्र भी देखे तोते भी बिल्कुल हरे थे वैसे ही तोते थे जैसे आमों के बगीचे के अंदर उसने देखे थे और चड का मतलब फलों का जो बगीचा होता है उसको और चड कहा जाता है और यह गाय भी थी गाय का फोटो बना हुआ था दिवार के उपर और वो गाय का जो फोटो था बिलकुल उनकी जो गाय थी लक्ष्मी उसके जैसा था और अच्डनली भोली नोटिस्ट देर टीचर वाज स्टेंडिंग बाई हर साइड इसमाइलिंग एठ हर और अच्छानक भोली का ध्यान गया कि जो टीचर थी उसकी जो अध्यापिका थी क्लास के अंदर वो उसके पास ही खड़ी हुई थी और उसको देख करके मुस्कुरा रही थी तो टीचर ने उसे पूछा गी बेटा तुमारा नाम क्या है भा भा भो भो अब वो तो हकलाती थी शी को डिस्टैमर no further than that बस वो भै भो भो इससे आगे नहीं बोल पाई वो then she began to cry and tears float from her eyes in a helpless flood उसके बाद वो रोने लग गई और आशू उसके आखों से बहने लग गए चोटी बच्ची तो ही है she kept her head down as she sat in her corner not daring to look up at the girls who she knew was still laughing at her she kept her head down as she sat in her corner वो अपने कौने में बैटी रही अपना सीर उसने नीचे जुका लिया not daring to look up at the girls उसकी इतनी हमत नहीं हुई कि वो अपना सीर उठाव करके उन लड़कियों को देख सके who she knew was still laughing at her और जब वो हकलाने लगी ना अपना नाम बोल करके तो बाकी जो classes की लड़किया थी उन्होंने हसना शुरू कर दिया उसके उपर होता है तो अब वो लिकदम से गबरा गई वो बोली और उसने अपना सीर नीचे कर लिया रोने लग गई अब उसकी इतनी हमत नहीं हो रही है कि वो अपना सीर उपर करके देख सके वो लड़कियां जो उनके उपर हस रही थी उनकी तरफ वें दा स्कूल बैल रहंग औल दा गल्स करीड आउट अफ दा क्लाफ्रूम और जब स्कूल की घंटी बजी तो सारी लड़किया अपने छोटे छोटे कदमों को आगे बढ़ाती हुई क्लास्रूम से बाहर निकल गई बट बोली डेर नॉट लीव और कॉर्नर लेकिन बोली जो थी उसकी इतनी हमत नहीं हुई कि वो अपने कमरे को छोड़ करके चली जाए उसकोने में जहां वो बैठी हुई थी उसको छोड़ करके चली जाए her head is still lowered उसका असर अभी भी जुका हुआ था she kept on sobbing वो सुभकती रही बैठी बैठी रोने के बाद में सुभकते रहते हैं काफी दिर तब बैठी बैठी रोती रही बोली the teacher's voice was so soft and soothing और फिर अचानक से इसकी teacher ने उसको आवाज लगा ही बोली मतलब इतनी ध्यान से इतने प्यार से उसने कभी नहीं जुना teacher's voice was so soft and soothing शांती प्रदान करने वाली अच्छी लगने वाली आवाज उसने बड़े प्यार से बोला उसको बोली अब हत्फराग होता है बोली और एक बड़ा प्यार से बोला जाए बेटा बोली अब ऐसी इस प्रकार से उसने कभी भी अपने नाम को पुकारते हुए किसी को नहीं सुना था in all our life she had never been called like that कभी भी उसने अपने जीवन में उसको इस प्रकार से तो फिर अच्छा लगता है उसको get up said the teacher खड़े हो बेटा teacher ने कहा it was not a command but just a friendly suggestion और यह कोई आदेश नहीं था जैसे एक दोस्त बोलते हैं वैसी बड़े प्यार से उसने गा बेटा खड़े हो आओ मेरे पास बोली got up बोली खड़ी हो गई now tell me your name और फिर teacher ने उसको कहा अब तुम मुझे अपना नाम बताओ क्या नाम है तुमारा sweat पसीना broke out over her whole body और उस लड़की के पूरे शरीर में से पसीना निकलने लगा डर के मारे फिर वोई नाम बताना पड़ेगा फिर वो हकलाएगी would her stammering tongue again and disgrace her उसको लगा कि यह जो मेरी हकलाती हुई जबान है क्या फिर से मेरा अपमान करवा देगी क्या फिर से मेरी बेजज़ती करवा देगी for the sake of this kind woman however she decided to make an effort लेकिन फिर भी उस दयालू महिला के लिए यानि कि उस teacher के लिए उसने सोचा कि नहीं मैं कोशिश करूँगी इतनी अच्छे से मेडम मेरे को बुला रही है पूछ रही है तो मैं कोशिश करूँगी यह नहीं हसेंगी मेरे उपर she had such a soothing voice she would not laugh at her और इन्होंने तो बहुत प्यार से बोला है इन्होंने तो इतने प्यार से बोला है इनकी आवाज भी कितनी अच्छी है सांती प्रदान करने वाली है यह मेरा मजाक नहीं उड़ाएंगी यह मेरे उपर हंसेंगी नहीं और फिर उसने का भा भा भो भो she began to stemmer फिर से वो अकलाने लगी बोलने ही पा रही है भा भा भो भो well done, well done the teacher encouraged her और फिर उसकी teacher ने उसको प्रोटसाहित किया encouraged, प्रोटसाहित किया शाबाज, बहुत अच्छा, well done, well done come on, now the full name उसने का शाबाज, बोलो, बोलो, पुरा नाम बताओ अपना teacher ने इस प्रकार से जब उसको encouraged किया, उसको प्रोटसाहित किया तो भै, भै, भो, भो, भोली और फिर उसने अपना नाम बोल दिया at last she was able to say it and felt relieved as if it was a great achievement और आखिर में वो अपना नाम बोल पाई और ऐसे उसको महसूस हुआ जैसे कि उसका ये बहुत बड़ा achievement हो बहुत बड़ी उपलब्दी उसने की हो well done, the teacher patted her affectionately बड़े प्यार से, affectionately का मतला बड़े प्यार से और उसको कहा put the fear out of your heart and you will be able to speak like everyone else उसने का बेठा, put the fear out of your heart अपने मन से दर को निकाल दो imperative sentence है, put main verb से शुरू हो रहा है and you will be able to speak like everyone else और देखना, तुम भी सबकी तरह ही बोल पाऊगी you will be able यहां एक ability को show कर रहा है, future में कोई model नहीं होता है तो present में तो can होता है, past में could होता है लेकिन future में able को use करना पड़ता है अपने को will के साथ में, will be able बोली looked up as if to ask really और बोली ने ऐसे देखा मेडम को जैसे वो पूछ रही हो, क्या वास्तम में में अच्छे से बोल पाऊंगी कभी yes, yes, it will be very easy teacher ने का, हाँ, बिलकुल बहुत आसान होगा सब कुछ you just come to school every day तुम बस रोजाना स्कूल आये करो will you come, आओगी न यह tag question है, यहां पर will you come tag question तो खेर नहीं है क्योंकि question वर्ब नहीं आती है लेकिन tag question के जैसे है यह जब कुछी चीज को confirm करने के लिए question पूशा जाता है, आओगी न बोली nodded, बोली ने अपना सिरिलाया, nodded का मतलब ऐसे सिरिलाना, ऐसे देखो मैं दिख रहा हूँ आपको ऐसे nod करना, यह स्विक्रती होती है no, she say it allowed तो उसकी मैडम ने कहा, उसकी teacher ने कर नहीं ऐसे सिरिला कर के नहीं इस सारे से नहीं बताना, जोर से बोलो say it allowed yeah, yeah, yeah बोलने पार ही, वो हकला रही है yes, फिर बोल दिया उसने and बोली herself, वाज एस्टोनिस्ट that she had been able to say it बोली को बड़ा आश्चरे हुआ अपने उपर बोली herself वाज एस्टोनिस्ट बोली को खुद को बड़ा आश्चरे हुआ एस्टोनिस्ट का मतलब आश्चरे होना that she had been able to say it कि वो बोल पाई बोल दिया उसने didn't I tell you मैने तुमसे नहीं कहा था तीचर ने कहा उसकी तीचर ने कि तुम बोलोगी now take this book और अब ये किताब लो तो तीचर ने उसको एक किताब दी the book was full of nice pictures and the pictures were in color dog, cat, goat, horse, parrot, tiger and a cow just like Lakshmi and with every picture was a word in big black letter और वो किताब जो थी was full of nice pictures उसकिताब के अंदर अच्छे अच्छी तस्वीरे थी and pictures were in color और वो सारी जो तस्वीरे बनी हुई थी वो रंग बरंगी तस्वीरे बनी हुई थी dog, cat, goat, horse, parrot, tiger and a cow और उसमें कही कही की तस्वीरे बनी हुई थी खुते की, बिल्ली की, बकरी की, गोडे की, तोते की, टाइगर की और एक गाए, just like लक्ष्मी गाए बिल्कुल वैसी जैसी लक्ष्मी थी and with every picture was a word और हर पिक्चर के साथ, हर तस्वीर के साथ में एक बड़ा सा अक्छर था in big black letter एक बड़े बड़े काले काले अक्छर हो, मैं जैसे आप जब चोटे थे तो ABCD की किताब आपकी आती थी उसमें एक अक्छर होता था B, C, B4 Boy, C4 Cat याद आ रहा है आपको ऐसे, ऐसी किताब थी वो in one month you will be able to read this book और उसकी टीचर ने कहा एक मेने के अंदर अंदर तुम इस किताब को पढ़ने लगोगी then I will give you a bigger book फिर मैं तुमें और एक बड़ी किताब दूँगी bigger comparative degree है यहां पर ही, और बड़ी then I still bigger one उसके बाद फिर और एक बड़ी किताब दूँगी in time you will be more learned than anyone else in the village और देखना, समय के साथ साथ समय के बीतने के साथ साथ तुम सबसे ज़दा learned बन जाओगी विद्वान बन जाओगी तुम जितने भी गाव में कोई और लोगे हों सबसे ज़दा विद्वान तुम बन जाओगी सिक्षित बन जाओगी then no one will ever to be able to laugh at you फिर देखना, तुम्हारी तरफ कोई भी नहीं हसेगा कोई तुम्हारा मजाक नहीं उड़ा पाएगा people will listen to you and with respect and you will be able to speak without the slightest stammer और फिर लोग तुम्हारी बात को सुनेंगे पुरे सम्मान के साथ देखना और तुमें ना बिना हकलाए बोलने लग जाओगी तुम्हारी यह प्रोथसान होता है यह प्रोथसान होता है understand? समझ गई ना? उसकी टीचर उसको बोली now go home and come back early tomorrow morning अब तुम ऐसे करो घर जाओ और फिर कल सुबह चल्दी आना बोली felt as if suddenly all the bells in the village temple were ringing and the trees in front of the school house had blossomed into big red flowers और बोली खुश है उसको ऐसा लगा जैसे कि उसके गाम के मंदिर की सभी घंटियां एक साथ बजने लग गई हो और उसको ऐसा लगा कि उसके school के सामने जो पेड है उन पेड़ों के अंदर अचानक से बड़े बड़े फूल खिलने लगे हो यह उसकी प्रसनिता को बताते हैं यह चीजे है और उसके हिर्दे के अंदर एक नई आसा और नए जीवन के प्रती एक दड़कन थी यानि कि उसका हिर्दे अब एक ऐसी दड़कन के साथ दड़क रहा था जिसमें नई आसा और नए जीवन था दस दा येर्स पास्ट और इस प्रकार से साल बीत गए तब विलेज बिकेम आई स्मॉल टाउन और जो गाव था वो धीरे धीरे अब एक चोटा सा कस्बा बन गया गाव चोटा होता है कस्बा थोड़ा बड़ा होता है दा लेटिल प्राइमरी स्कूल बिकेम आई स्कूल और जो चोटा सा जो स्कूल था जो किसी जमाने में किसी टाइम पे एक चोटा सा प्राइमरी स्कूल था वो अब एक हाई स्कूल बन गया there were now a cinema under a tin shed and a cotton ginning mill और अब तो वहाँ पर एक cinema hall भी बन गया था कस्वे के अंदर गाम के अंदर इसकूल के अंदर नहीं कस्वे के अंदर गाम के अंदर और अब तो वहाँ पर एक वो भी बन गई थी लेकिन जो cinema hall बना था उसकी जो चट थी वो तीन सेट की थी तीन साथ समस्चताइब किरे झो चटरे आति अ झा मेल ट्रेन डीएं टु 2013 सटेशन और माल गाड़ी थी वो भी उस गाम के श्टेशन पर रुकने लग गई थी पहले नहीं रुकती थी समझ में आगे हैं यहां तक आपको बात आप बताईए क्या चाहते हैं इसको पूरा कर दूँ या दस-पंद्रे मिनिट लगेंगे जल्दी तो नहीं है कोई क्लास व्लास तो नहीं है बापकी बस हो जाएगा दस-पंद्रे मिनिट माल लो आप टाइम लगता है बेटा और नौन इस्टॉप पढ़ा रहा हूँ मैं पर क्या करूँ अब टाइम तो लगता ही है न वन नाइट आफ्टर डिनर रामलाल सेट टो इस वाइफ और एक रात को अब बड़ी हो गए ये लड़की बोली एक रात को रामलाल अपनी पतनी से बात कर रहा था खाना बणा खाने के बाद उसने अपनी पतनी से कहा then shall I accept बिसंबर's proposal, तो उसने अपनी पतनी से पुछा, अच्छा तो बताओ विर, बिसंबर के प्रस्ताब को श्विकार कर लू Yes, certainly, his wife said उसकी पतनी ने का, हाँ, कर लो Boli will be lucky to get such a well-to-do bridegroom ये तो Boli की किसमत बहुत अच्छी है जो उसको इतना अच्छा दूला मिल रहा है A big shop A house office on एक बड़ा, एक बड़ा उसकी एक इतनी बड़ी दुकान है खुद का मकान है, and I hear several thousand जिन्दा बैंक, और मैंने तो ये भी सुना है, कई हजार रुपे तो उसके बैंक में जमाए है Moreover, he is not asking for any dowry, और फिर इसके अलावा वो दहेज भी तो नहीं मांग रहा, डावरी का मतल़ होता है दहेज और फिर वो दहेज भी तो नहीं मांग रहा कर दो तुम तो कोई दिकत नहीं है समझ रहे हैं आप That is right Ramlal बोला, बोली का पिता ठीक है, but he is not so young लेकिन अब वो इतना जवान नहीं है हमारी बेटी तो कितनी छोटी है You know, almost the same as I am Ramlal ने का वो विसंबर ठीक है, पैसा है, मकान है अच्छी दुकान है लेकिन उसकी उम्र तो बिलकुल मेरे जैसी है मैंने की, वो Ramlal और उसकी पतनी अपनी बेटी की साधी है कैसे वेक्ती से कर रहे है जो उस बेटी के लिए पिता की जैसी उम्र का वेक्ती है और फिर दूसरी बात यह है कि यह जो वेक्ती है, विसंबर दयाल विसंबर जो है देखो दो बाते तो हो गई, एक तीन बाते हैं इसके साथ में क्या, याद रखें आप एक तो उसकी उम्र बहुत ज़्यादा है रामलाल के बराबर उसकी उम्र अलग बग यानि कि लड़की जिसके साथ उसकी सादी हो रही है, वो पिता के बराबर है दूसरा लंगडाता है और तीसरा उसकी पहली पत्नी के जो बच्चे है वो भी काफी बड़े हो गए है So what does it matter? His wife replied उसकी पत्नी ने जवाब दिया, इससे क्या होता है तो 45 और 50 45 हो या 50 हो It is no great age for a man आदमे के लिए कोई उम्री ज़्यादा नहीं होती है We are lucky that he is from another village and does not know about her pock marks and her lack of sense और ये तो हमारी किसमत अच्छी है कि वो किसी दूसरे गाम का है और उसको हमारी बेटी के चेचके दागों के बारे में पता नहीं है और उसको ये भी पता नहीं है कि हमारी बेटी की बुद्धी कम है ये भी गलत है आज पता नहीं हो तो क्या हुआ शादी होने के बाद तो पता चलेगा ये तो फिर उस लड़की के लिए ज़्यादा problem create होंगी न इसलिए बात को छिपाना भी नहीं चाहिए कभी ये भी बागे जाकर के problem ये तो एक तरीकी से धक्का मारने वाली बात होगी कि करतो साथी बाद में जो होगा देखा जाएगा अपने आप बुकते की लड़की ऐसा भी नहीं करना चाहिए और रामलाल की पतनी जाने की उस भोली की माने का कि अगर हम इसके प्रस्ताव को अभी स्विकार नहीं करेंगे तो हो सकता है कि इसकी कभी पूरी जिंदगी बर शादी नहीं हो ये कुमारी रजाए यस बटाई वंडर वाट भोली विल से तो रामलाल बोला वो तो ठीक है लेकिन मैं तो यह सोच रहा हूँ कि बोली क्या कहेगी वो बुद्धु लड़की क्या कहेगी विट्लेस का मतलब जिसके अंदर बुद्धी नहीं है मूर्ख विट्लेस का मतलब मूर्ख ना समझ यह मुर्क लडगी क्या कहेगी यह कुछ समस्ती नहीं है अब देख़ो आप माबाप भी किस प्रकार का बिहेवियर कर रहे है अपने बच्चे के साथ गलत है नॉर्मलीक होता नहीं है ऐसा पर एक कहानी है कर भी देते हैं, ऐसा नहीं है कि होता ही नहीं है, कुछ लोग कर भी देते हैं, ऐसा, लेकिन कोई नहीं, मैंने आपको पहले भी कहता है, हमारे हैं संसकार ऐसे होते हैं, कि बच्चे बोलते नहीं हैं, विसंबरनाथ वाज वेल टू ग्रोसर, ग्रोसर का मतलब पंसारी, किराने वाला, और विसंबरनाथ जो था, वो एक अच्छा खासा वैपार, एक पंसारी था, और वो जब शादी हुई, शादी का दिन आ गया, तो वो अच्छे कासी बरात लेकर के आया, अपने दोस्तों की, रिस्तेदारों की, शादी के लिए, अब ब्रास बेंड, ब्रास बेंड, प्लेइंग अ पॉपलर टून फ्रॉम, हैड़ेट दा प्रसेशन, विद दा ब्राइट ग्रूम राइडिंग अ डेकुरेटेड होर्स, और आपको तो पता ही है, जब निकासी निकलती है, बरात निकलती है, तो बाजे बाजे बसते हैं ऐसे बाजा बजरा था और इंडियन फिल्म जो है, भारतिय फिल्म की किसी गीत के उपर धुने बजरी थी, वहाँ पर देखी होंगे आपने, बरातों में खुब गए ही होंगे आप शादियों में, और दूला जो था, वो एक सजी हुई गोडी के उपर बैठा हुआ था, रामलाल वाज अवर्ज़ईट तो सी सच पॉंप और स्पलेंडर और रामलाल इस शानव शाकवत को देखकर के इस भवयता को देखकर के बड़ा खुश हुआ, उसने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी बीटी के ऐसे शादी होगी, वो ली पर देख जा भी इस पने में भ कि उसकी चौथी बेटी की इस प्रकार से इतनी शानों शुकत के साथ साथी होगी बोली जाल्डर सिस्टर सुएट कम फूर दा उकेजन वार एन्वायस और फरलक और भूली की जो बहने थी जो उसकी साथी की ओपर आई हुई थी उनको भी बड़ी जलन हो रही थी बोली से की देखो कैसी मुर्ख लड़की है ना सकल की ना सूरत की और साथी देखो कितने बड़िया हो रही है कितने अच्छा आदमी से साथी हो रही है और जब वो सुब मौका आया तो पंडित ने कहा दूलन को लाओ भई बोली उसने एक लाल रंग का रेश्मी जो जोड़ा होता है दूलन का कपड़े का वो उसने पहना हुआ था वाज लैड उसको लाया गया वाज लैड पैसे हो इसे सिंपल पास्ट का तो दूलन के स्थान पर उसको लाया गया नियर दशेक्रेट फायर वहीं पर जो अगनी जल रही थी आग जल रही थी फेरे बगरहों में फेरे के लिए आग बगरह जलाई जाती है न वनकुंड होता है तो वाँ उसको लाया गया garland the bride, one of his friends prompted विसम्बरनाथ तो फिर विसम्बरनाथ के एक मित्रे ने विसम्बरनाथ से कहा कि बहया माला डालो the bridegroom लिफ्टेट the garland of yellow merrygolds और उस दूले ने यानि कि विसम्बरनाथ ने पीले गैंदों की बनीुही माला उठाई उपर की उसने बोली के गले में डालने के लिए और वोमन स्लिप्ड बैक दा सिल्कन वेल फ्रम दा ब्राइट स्फेस और वही पर ही जो बोली के साथ महिला थी उसने उसका गुंगट जो था वो थोड़ा सा उपर उठाया तो बिसंबर टुक अ क्विक ग्लैंस तो बिसंबर ने एक तेजी से एक जुलक मिली उसको उसके चैरे की जब उसने उसके चैरे को देखा तो माला जो थी वो ऐसे कैसे रह गी उसके आत में डाली नहीं उसने उसके गले में दा ब्राइट स्लोली पुल्ट डाउन दा वेल ओवर अर फेस और दुल्हने जब माला नहीं डाली विसंबर नात ने तो दुल्हने यानि की भूली ने वापस गुंगट नीचे कर लिया तो ब्राइट ग्रूम सॉरी हैव यू एवर सीन हैव यू सीन हर सेट विसंबर तो दा फ्रेंड नेक्स तो ही विसंबर का दोस्त उसके पास ही खड़ा हुआ था तो विसंबर ने अपने दोस्त से कहा देखा तुमने उसके चेरे के ऊपर तो चेचक्यत आ गए तो वाट यू आर नोट यंग आईदर तो उसके मित्री ने का तो क्या हो गया तुम भी तो इतने जवान नहीं हो बुड़े हो गए हो तो बिसंबर नात ने का नहीं नहीं हो सकता है कि मेरी उमर ज़दा हो गई हो लेकिन अगर मैं इस लड़की के साथ साधी करूँगा तो तब ही करूँगा जब इसके पिता जी मुझे पांच हजार रुपे दे देंगे सब समझाय था ना मैंने आपको पुरी कहानी में इसके फर्स्ट पार्ट में रामलाल वेंट और प्लेस इस तर्बन इस ओनर एड बिसंबर स्फीट रामलाल आगे आया और उसने अपनी पगड़ी पगड़ी एक प्रकार की इज़्जत होती है वो पगड़ी उसने रामलाल के पैरों में रख दी और कहा दो नाट हिमिलेट मीसो हिमिलेट का मतलब अपमानित करना मुझे इतना अपमानित मत करो मेरी इतनी बेजजती मत करो टेक 2,000 रुपी जैसा करो तुम 2,000 रुपे ले लो और मेरी बेटी से शादी कर लो नो 5,000 और भी गो बैक कीप यॉर डॉटर लेकिन बिसंबर ने का कि नहीं नहीं पांस अजार लूँगा इससे कम बिलकुल नहीं और नहीं तो तुम अपनी बेटी को तुमारे पास रखो मैं जा रहा हूँ थोड़ा सा तो सोचो मेरे बारे में मेरी इज़त खराब हो जाएगी अगर तुम आज बिना सादी किये हुए चले गए तो मैं गाव में किसी को अपने शकल भी नहीं दिखा पाऊंगा तो बिसंबर दयाल बोला बिसंबर नाथ बोला ठीक है तो पांच जाओर पे निकालो देखो कैसा बेचराम आदमी है हैं ऐसे लोग भी इस दुनिया में टेर्स स्क्रीमिंग डाउन इस फेस रामलाल वेंट इन उपन दा सेफ एंड काउंटेड आउट दा नोट्स और उसकी आँखों से आसुओं बहते हुए आसुओं के साथ रामलाल अंदर गया उसने अपनी तिजोरी खोली पांच जार रुपे गिने निकाले और वो नोटों का बंडल लाकर कि उसने दूले के पेरों में रख दिया on which b Monday's great face appeared a triumphant smile और विसंबर के लालची चैरे पर एक विजय मुसकान आई triumphant smile का मतलब विजय मुसकान यानि कि जैसे वो जीत गया हो अपने खेल में he had gambled gambled का मतलब जुवा खेलना उसने तो एक जुवा खेला था यानि कि उसने तो एक दाव लगाया था कि मिल जाएं पाश हजार तो ठीक है नहीं मिलें तो भी कोई बात नहीं है साधी तो करनी है and won और उस जुए में वो जीत गया था give me the garland he announced और फिर उसने का कि लाओ अब ये माला मुझे दे दो अब मैं इस माला को डालूँगा इसके गले में once again the whale was slipped back from the bride's face but this time her eyes were not downcast एक बार फिर से दुलहन के चेरे से गुंगट हटाये गया लेकिन इस बार उस दुलहन यानि कि भोली की नजरें नीची नहीं थी पहले तो उसने नजरें को नीचे जुखा रगा था यानि कि उसकी नजरों में शरम थी लिहास था लेकिन अब ऐसा नहीं था शीवाज लुकिंग अप अब वो बिलकुल सामने देख रही थी लुकिंग स्टेट अटर प्रास्पेक्टिव हस्मेंड सीधी अपने उस संभावित पती को देख रही थी प्रास्पेक्टिव का मतलब संभावित जिससे उसकी शादी होने वाली थी और उसकी आखो में ना तो क्रोध था ना घ्रणा थी कि अबल उसका तिरशकार था तिरशकार का भावता उसकी आखो में कि ऐसे आदमी से मैं शादी करूँ जिसने इस पूरे सभा के अंदर पूरी इतने लोगों के बीच में मेरे पिता जी का इतना बिज्जती की मेरे पिता ने इसके पैरों में अपनी पगड़ी रख दी लेकिन इस बेशरम इंसान को देखो तुम कैसा इंसान है ये रिष्टे रखने लाइक इंसान है इतनी समझदार तो वो थी बिसंबर रेस दा गार्लेंड टो प्लेस इट राउंड दा ब्राइट स्नैक और बिसंबर ने दुलहन के गले में डालने के लिए माला उठाई बट बिफोर ही कुट डो सो लेकिन इससे पहले कि वो माला डाल पाता हो उसके गले में उसकी गर्दन में भोली's hand struck out with a streak of lightning and the garland was flung into the fire और भोली ने ऐसा जोर से जटका मारा माला को कि माला उसके आथ से छूट कर गे और अगनी जो आग जल री थी वहाँ पर उसमें जाके गिर गई शी गॉट अप and threw away the veil और वो खड़ी होई और खड़ी होकर कि उसने गुंगट भी अटा दिया आप तो गुंगट भी अटा दिया उसने कहते हैं ना है कि नारी जब नारी शांत रहती है जब तक शांत रहती है उसके बाद वो दुरगा बन जाती है, काली बन जाती है और पता नहीं क्या क्या बन जाती है वो उसको गुस्सा आ जाये तो एक नारी सब पर भारी और ठीक किया, बहुत अच्छा किया पिता जी, सैट बोली इन अ क्लियर लाउड वाइस और अब उसने बिलकुल इसपस्ट आवाज में तेज आवाज में कहा, अब वो हकला भी नहीं रही है देखो अब, पिता जी और फादर, मदर, सिस्टर्स, ब्रदर्स, रिलेशन और नेबर्स वर स्टारल्ड और उसके माता, पिता, भाई, बहन, पड़ोशी, रिष्टेदार, नातेदार सारे के सारे बहुचक के रह गए उसको बोलते हो जब उन्होंने सुना बिना हकलाय हुए बोल रही है वो पिता जी, टेक बैक यॉर मनी आम नाट गएंग टू मैरी दिस मैन पिता जी, अपने पैसे वापस उठालो आप मैं इस आदमी से शादी नहीं करूँगी रामलाल वास थंडर स्ट्रक रामलाल तो एकदम भॉचक करे गया क्या हुआ है दा गैस्ट्स बिगें टू विस्पर और जो महमान आय हुए थे वहाँ पर वो भी सारे फुस फुस आने लगे सो शेमलेस, देखो कैसी बेशरम लड़की है यानि कि लड़की के लिए तो बोल दिया और विसंबर नाथ ने इतनी बेशरमी की ते उसके लिए कोई भी नहीं बोला देखो आप सो अगली एंड सो शेमलेस कितनी बदसूरत लड़की है और कितनी बेशरम लड़की है देखिए आप उस लड़की की बेशर में दिखाई दे रही है उस विसंबर नाथ की बेशर में दिखाई नीदी यह है हमारे समाज यह है हमारा समाज देखिए आप लड़की को कुछ भी कह देते हैं लेकिन उस इंसान के लिए जिसने वास्ता में नीचता का काम किया उसके लिए दो सब्द नहीं कहे बोली, are you crazy? shouted रामलाल, रामलाल चिलाया बोली, पागल हो गई है क्या? you want to disgrace your family? तुम अपने परिवार को अपमानित करना चाती हो have some regard for our इज़त अरे कुछ हमारी इज़त का ख्याल है या नहीं है तुमें for the sake of your इज़त said बोली, आप देखें बोली की बात आप सुनिये बोली ने का पिताजी for the sake of your इज़त I was willing to marry this lame old man आपकी इज़त के लिए ही मैं इस लंगडे और बुड़े आदमी से शादी करने के लिए तैयार हो गई थी but I will not have such a mean greedy and contemptible coward as my husband लेकिन मैं ऐसा मतलबी, लालची ऐसे आदमी को ऐसा गटिया मनोवरत्ती वाला व्यक्ती इसके साथ मैं सादी नहीं करूँगी ये डरपोक वेक्ती है कायर कहीं का I want, I want, I want want का मतलब will not मैं नहीं करूँगी, नहीं करूँगी, नहीं करूँगी what a shameless girl we all thought she was a harmless dumb cow तो वहीं पर एक महिला खड़ी वी थी महिला ने का, देखो कैसी बेचरम लड़की है हमने तो समझते थे कि ये गूंगी गाय की तरह है लेकिनी तो बोल रही है बोली turned violently on the old woman और बोली उस बुड़ी महिला की तरफ गुस्चे से घुमी और कहा yes auntie, you are right हाँ auntie, आप बिलकुल सही कहती हो you all thought I was a dumb driven cow तुमने तो ये ये सोचा था था कि मैं गूंगी गाय हूँ कहीं पर भी मुझे ले जाओगे that's why you wanted to hand me over to this heartless creature और इसलिए तुम मुझे इस निर्देई वेक्ती के साथ मुझे बांद देना चाहती थे इसके साथ साथ साधी करना चाहते थे तुम मेरे इस निर्देई वेक्ती के साथ जिस आदमी ने केवल कुछ पैसों के लिए ये हाल कर दिया आज मेरे से कह रहा था कि साधी नहीं करूँगा जब तक पांसे जार रुपे नहीं मिलेंगे गाय ये हकलाने वाली मूर्ख लड़की अब बोल रही है डू ये वांट टो हेर मोर और कुछ बोलू अभी और कुछ सुनना है आंटी की तो आलत खराब बिसंबरनाथ दे ग्रोसर इस्टाटे टो गो बैक विद इस पार्टी और बिसंबरनाथ वो जो पंशारी था किराने वाला था वो अपने बरात ़ाछ के साथ वापस जाने लगा The Confused Bandman thought This was the end of the ceremony and struck up a closing song और वो जो बाजे वाले थे बिचारे वो तो संज़नी आ रहा था उनको क्या हो रहा है उनको लगा कि बरात बिदा होकर के वापस जा रही है फिर से बाज़ा बाज़ाने लगे हूँ जबकि अब तो बाज़ा बाज़ाने का कोई मतलब भी नहीं था रामलाल इस्टूड रूटे टू दा ग्राउन और रामलाल वो खडा रहा वहां पर जमीन को देखता हुआ His head bored low with the weight of grief and shame और उसका सेर सर्म और दुख के मारे जुका हुआ था The flames of the sacred fire slowly died down और जो अगनी जल रही थी वहां पर फिरों के लिए वो भी अब धीरे-धीरे कम होने लगी Everyone was gone, सब भी वहां से जा चुके थे रामलाल turned to bully and said But what about you? रामलाल अपनी बेटी की तरफ घुमा और उससे का उसने लेकिन अब तुम्हारा क्या होगा? No one will ever marry you now अब तुमसे कभी कोई शादी नहीं करेगा? What shall we do with you? अब हम तुम्हारा क्या करेंगे बताओ? कैसे तुम्हारी जिंदगी पार लगेगी? और सुलेखा जो थी उसने बहुती शांत इस्थिरवाज में कहा Don't you worry पिताजी पिताजी आप चिंता मत करो In your old days I will serve you and mother आपकी वृद्धा वस्था में मैं आपकी और मा की दौनों की सेवा करूंगी and I will teach in the same school where I learned so much और मैं उसी स्कूल में पढ़ाऊंगी अब जिसी स्कूल में मैंने इतना सब कुछ सीखा है Isn't that right, ma'am? और वहीं पर उसकी टीचर खड़ी हुई थी और उसने अपनी टीचर से पूछा, ma'am सही कह रही हूँ ना मैं? गलत तो नहीं है The teacher had all along stood in a corner watching the drama Yes, of course, she replied और उसकी teacher ने जवाब दिया हाँ, बोली, बिल्कुल तुम सही कह रही हो and in her smiling eyes was the light of a deep satisfaction और उसकी मुश्कराते हुए आँखों में एक गहन संतुष्टी का भाव था that an artist feels when contemplating the completion of her masterpiece एक उस कलाकार की भाती उसकी आँखों में भाव था संतुष्टी का, जैसे कि एक कलाकार जब अपनी कोई service rest करती बनाता है और service rest करती के समापन पर उसकी अंतिम, मतलब जब वो उसको बनाता है तो उसके पूरे होने पर उसके मन के अंदर जो संतुष्टी के भाव होते हैं, ये संतुष्टी के भाव उस बहुत अच्छे से आपने इसको पढ़ा lesson complete हो गया, thank you once again